यदि आप जीवन भर खुश रहना चाहते हैं तो ये कहानी अवश्य सुने। कहानी है सच्चा सुख। एक बार एक पिता पुत्र साथ साथ टहलने निकले। टहलते टहलते वे दूर खेतों की तरफ निकल आए। तभी पुत्र ने देखा कि रास्ते में पुराने हो चुके एक जोड़ी जूते उतरे पड़े हैं, जो संभवतः पास के खेत में काम कर रहे किसी गरीब मजदूर के थे। पुत्र अमर को थोड़ा मजाक सूझा। उसने अपने पिता से कहा, क्यों न आज की शाम को थोड़ी शरारत से यादगार बना दें। आखिरकार मस्ती ही तो आनंद का सही स्रोत है। पिता उसकी बात सुनकर असमंजस से बेटे की ओर देखते हैं। पुत्र बोला, हम ये जूते कहीं छिपाकर झाड़ियों के पीछे छुप जाएं। जब वो मजदूर इन्हें यहाँ नहीं पाकर घबराएगा तो उसे देखकर बड़ा मजा आएगा। तब उसकी हालत देखने लायक होगी और इसका आनंद मैं जीवन भर याद रखूंगा। पिता पुत्र की बात को सुनकर थोड़े गंभीर हो गए और बोले, बेटा, किसी गरीब और कमज़ोर के साथ उसकी ज़रूरत की चीज़ों के साथ इस तरह का भद्दा मजाक कभी नहीं करना चाहिए। जिन चीज़ों की तुम्हारी नज़र में कोई कीमत नहीं, वो उस गरीब के लिए बहुमूल्य हैं। तुम्हें ये शाम यादगार ही बनानी है तो आओ आज हम इन जूतों में कुछ पैसे डाल दें और छुप कर देखते हैं कि इसका मजदूर पर क्या प्रभाव पड़ता है। पिता ने ऐसा ही किया और दोनों पास की ऊंची झाड़ियों में छुप गए। मजदूर जल्द ही अपना काम खत्म कर जूतों की जगह पर आ गया। उसने जैसे ही एक पैर में जूते डाले, उसे जूते में किसी चीज़ के होने का आभास हुआ। उसने जल्दी से जूते हाथ में लिए और देखा कि अंदर कुछ सिक्के पड़े थे। उसे बड़ा आश्चर्य हुआ और वो सिक्के हाथ में लेकर बड़े गौर से उन्हें देखने लगा कि उसका मददगार इंसान आखिर है कौन। दूर दूर तक कोई नज़र नहीं आया तो उसने सिक्के अपनी जेब में डाल लिए। अब उसने दूसरा जूता उठाया, उसमें भी सिक्के पड़े मिले। मजदूर ये देखकर भाव विभोर हो गया। वो घुटनों के बल जमीन पर बैठकर आकाश की तरफ देखकर फूट फूट कर रोने लगा। वह हाथ जोड़कर बोला, हे भगवान, आज आप ही किसी रूप में यहाँ आए थे। समय पर प्राप्त इस सहायता के लिए आपका और आपके माध्यम से जिसने भी ये मदद की उसका लाख लाख धन्यवाद। आपकी मदद और दया के कारण आज मेरी बीमार पत्नी को दवा और भूखे बच्चों को रोटी मिल सकेगी। तुम बहुत दयालु हो प्रभु, आपका कोटि कोटि धन्यवाद। मजदूर की बातें सुन बेटे की आंखें भर आई। पिता ने पुत्र को सीने से लगाते हुए कहा, क्या तुम्हारी मजाक वाली बात से जो आनंद तुम्हें जीवन भर याद रहता, उसकी तुलना में इस गरीब के आंसू और दिए हुए आशीर्वाद तुम्हें जीवन पर्यंत जो आनंद देंगे वो उससे कम है क्या? पिताजी, आज आपसे मुझे जो सीखने को मिला उसके आनंद को मैं अपने अंदर तक महसूस कर रहा हूँ। अंदर में एक अजीब सा सुकून है आज।
आज के प्राप्त सुख और आनंद को मैं जीवन भर नहीं भूल सकता। आज मैं उन शब्दों का मतलब समझ गया जिन्हें मैं पहले कभी नहीं समझ पाया था। अभी तक मैं मज़ा और मस्ती मजाक को ही सच्चा सुख समझता था, पर आज मैं समझ गया हूँ कि लेने की अपेक्षा देना कहीं अधिक सुखदाई है। दोस्तों, आपको कहानी कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा तथा मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करके मेरा प्रोत्साहन कीजिए। मिलती हूँ ऐसी ही एक नई और अनोखी कहानी के साथ। धन्यवाद।